नमस्कार, BKC GURU CLASSES में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे कक्षा पांचवी गणित से At grade अभ्यास पुस्तिका का हल, पाठ आठ, नक्शा। वर्षा का नया घर बनने वाला है। आज अशोक और भावना वर्षा के घर बनने वाली जगह पर गए हैं। उस जगह में कुछ लाइन बनी दिख रही है। वर्षा ने बताया कि थोड़ी देर पहले इंजीनियर इस लाइन को बनाकर गए हैं। कल से राजमिस्त्री जी आएंगे और इन लाइन को समझकर घर का काम शुरू करेंगे। वर्षा के घर के लिए जो लाइन बनाई गई है वे यहाँ चित्र में बनी हैं। चित्र को पढ़ते हैं। ये देखिए, चित्र बना हुआ है। तो यहां पर देखिए, वर्षा, ये मेरे घर का नक्शा है। अपने घर का भी बना था ना, इसी प्रकार इसी के अनुसार आगे घर बनेगा। अशोक कहता है, अरे वाह, घर के सामने तो हैंडपंप लगा है। भावना, हाँ, उसी के पास पौधे भी लगे होंगे, पर भोजन बनाने की जगह कहाँ होगी? वर्षा, जहां के लिखा है वहीं पर रसोई घर बनेगा और उसके ठीक बाजू में बी वन लिखी जगह में सोने का कमरा होगा। के लिखा हुआ है ना इसी का, तो के मतलब किचन, तो ये किचन है। और ये जो साइड में है बी वन, ये बेडरूम क्रमांक एक है। अशोक, और सोने के पहले कमरे के बाजू में बी टू लिखी जगह में सोने का दूसरा कमरा रहेगा, ये बेडरूम टू है ना। भावना, अरे हाँ, और सोने वाले कमरे के सामने एक बड़ा सा कमरा रहेगा, एच फॉर हॉल। ये क्या है? हॉल है। अशोक, जैसे यह एक घर बनाने का नक्शा है, ठीक वैसे ही किसी कॉलोनी, खेत, गांव या किसी और जगह का नक्शा होता है, जिसमें अलग-अलग स्थान और वहां आने जाने के रास्ते तथा अन्य विशेषताएं भी दर्शाई जाती हैं। बच्चों, मैं तुम्हें एक उड़ने वाले घोड़े की कहानी सुनाता हूं। बहुत पहले की बात थी, सरिता के पास एक घोड़ा था। वो घोड़ा पतंग के जैसे ऊपर भी उड़ लेता था। एक दिन सरिता ने घोड़े से कहा कि चलो आज आसमान में थोड़ा उड़ते हैं। बस फिर क्या था, घोड़े की पीठ पर सरिता सवार हो गई। घोड़ा धीरे धीरे दौड़ने लगा।
घोड़ा ने सरिता को पहले पूरे गांव की गलियां, तालाब, बगीचे घुमाया। फिर सरिता ने घोड़े से कहा कि अब पेड़ों को ऊपर से देखना है। बस फिर क्या था, घोड़ा धीरे से ऊपर की ओर जाने लगा। थोड़ा ऊपर जाने के बाद सरिता को उसका घर, आंगन, बाड़ी सब दिखने लगे। अब सरिता को मजा आ गया। सरिता का घोड़ा थोड़ा और ऊपर ऊपर उठा। अब तो सरिता को अपनी सहेली का घर, पूरे गांव के रास्ते, स्कूल, तालाब सब कुछ दिखाई दे रहा था। वो बहुत खुश थी। अब उसने अपने थैले में से कैमरा निकाला और अपने गांव की एक फोटो ले ली, बिल्कुल वैसे ही जैसे कोई हवाई जहाज से उड़ते हुए लेता है। घोड़ा थोड़ा और ऊपर गया तो खेत और पास से बह रही नदी भी दिखाई दी। तभी माँ की आवाज आई, उठो सरिता, पूर्व दिशा से सूरज निकल गया है। ये सब कहाँ हो रहा था? सपने में हो रहा था। जल्दी से उठो। सरिता जल्दी से उठी, सूरज की तरफ मुंह करके खड़ी हुई। तभी उसे ध्यान आया कि कल ही गुरुजी ने बताया था कि सुबह सूरज की ओर मुंह करके खड़े हो जाओ। जिस दिशा से सूरज निकलता दिखाई देता है वो पूर्व दिशा होती है तथा उसी समय पीठ की ओर की दिशा पश्चिम दिशा होती है। किसी भी नक्शा को बनाने में दिखाओ दिशाओं की जानकारी होना बहुत जरूरी है। यहाँ सिंगोड़ी गांव का नक्शा बना है, इसे देखिए और चर्चा कीजिए। अब दिशाओं के बारे में देखिए पहले इसी का, जिस तरफ से सूर्य उदय होता है वह होती है पूर्व दिशा, पीछे वाली दिशा पश्चिम, और सूर्य की तरफ यदि हम मुंह करके खड़े हैं तो हमारा बायां हाथ उत्तर दिशा और दायां हाथ दक्षिण दिशा होता है। तो यह हमें द से दाएं से दक्षिण ऐसा याद रखना है। हम चारों दिशाएं याद रख लेंगे। अब हमें सिंगोड़ी गांव का जो नक्शा दिया गया है इसे हम समझते हैं। इसी तरह से आगे एक्टिविटी में हमें अपने गांव का भी नक्शा बनाना है। तो किस तरह से, सबसे पहले तो यहाँ पर सिंगोड़ी गांव के सब रास्ते बने हुए हैं। ये देखिए, ये रास्ते बने हुए हैं। फिर नदी बनी हुई है यहाँ पर। नदी के बाद ये यहाँ पर नदी पार रास्ता भी है।
और फिर यहाँ पर गांव है, इस तरफ है गांव जाम और इस तरफ है मुंगवानी और फिर यहाँ पर है तालाब। ये देखिए तालाब बना हुआ है और ये है लोगों के घर। ये देखिए घर बने हुए हैं, ये स्कूल बना हुआ है, ये हैंडपंप, फिर ये घर और यहाँ पर हैं ये पेड़। इस तरह से हमें गांव का नक्शा तैयार करना है। नीचे दिए गए नक्शे को देखकर समझिए और प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो देखिए, तो पहला प्रश्न पढ़ते हैं। आम के पेड़ों के पास स्कूल है, स्कूल पर अपने स्कूल का नाम लिखिए। यहाँ पर आप अपने स्कूल का नाम लिख देंगे बच्चों। फिर अगला प्रश्न है, सुरेश का घर तालाब के पास है। सुरेश का नाम उसके घर में लिखिए। तालाब के पास घर है किसका? सुरेश का। तो यहाँ पर ये घर किसका है? सुरेश का है। हेमराज हैंडपंप के पास रहता है। हेमराज के घर के चारों ओर घेरा बनाइए। हेमराज का घर ये हैंडपंप के पास है, उसके घर के चारों ओर हमने घेरा बना दिया। डाक घर के बाजू में किराना दुकान है, किराना दुकान को रंगीन कीजिए। देखिए किराना दुकान कहाँ है? डाक घर के बाजू में है, इसे हमें रंगीन कर देना है। ये देखिए हमने इसे रंगीन कर दिया। फिर है हेमराज को घर से स्कूल जाना है, उसके स्कूल जाने के रास्ते को बनाइए। हेमराज घर से स्कूल जा रहा है तो उसके स्कूल जाने का रास्ता ये देखिए इस तरह से रहेगा, स्कूल, घर से स्कूल जाने का रास्ता। यहाँ हमारे प्यारे भारत का नक्शा बना है, इसे देखकर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर देना है। ये देखिए ये भारत का नक्शा बना हुआ है और इसे देखकर हमें नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर देना है बच्चों। तो बच्चों आपको अच्छी तरह से भारत के इस नक्शे को देख लेना है, समझ लेना है, सभी राज्यों की स्थिति को याद रखना है। और अब हम देखते हैं इन प्रश्नों को पढ़कर दिए गए विकल्पों में से सही उत्तर चुनिए और सामने दिए गए सही घेरे को भरिए। भारत की राजधानी से सबसे कम दूरी पर प्रदेश कौन सा है? हरियाणा है। ऑप्शन नंबर ए सही है, ए को आप छायांकित कर दीजिए।
फिर देखिए, दूसरा प्रश्न है, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के पास का राज्य है। कौन सा राज्य है? तमिलनाडु। ऑप्शन नंबर ए सही है, ए को हम यहाँ पर छायांकित कर देंगे। फिर इनमें से मध्य प्रदेश का पड़ोसी राज्य है। कौन है मध्य प्रदेश का पड़ोसी राज्य? महाराष्ट्र है। ऑप्शन नंबर डी है, डी को हम यहाँ पर छायांकित कर देंगे। यदि आप अरब सागर से बंगाल की खाड़ी तक पानी के जहाज़ से यात्रा करें तो आपको किस राज्य के पास से जाना पड़ेगा? ये देखिए, आप अरब सागर से बंगाल की खाड़ी की तरफ़ यात्रा कर रहे हैं तो आपको केरल राज्य के पास से जाना पड़ेगा। तो ऑप्शन नंबर सी, केरल, यहाँ पर सी को छायांकित कर देंगे। अगला है, असम से गुजरात तक रेलगाड़ी से यात्रा करते समय आपकी रेलगाड़ी किस राज्य से होकर जाएगी? ये देखिए, हम ये असम है हमारे पास, असम से हमें जाना है गुजरात। तो यहाँ पर कौन सा राज्य मिलेगा? बिहार मिलेगा रास्ते में। तो हम यहाँ पर बच्चों बिहार को टिक कर देंगे, ऑप्शन नंबर ए सही है तो ए को छायांकित कर देंगे। अगला प्रश्न है, कक्षा के इस नक्शे को देखिए और निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। यहाँ पर एक कक्षा का नक्शा दिया हुआ है, ये देखिए खिड़की है, ये खिड़की पश्चिमी भाग में, ये दरवाजा है और ये सूचना पटल है, यहाँ पर श्यामपट है और फिर ये दक्षिणी भाग है, यहाँ पर अलमारी रखी हुई है, ये पूर्वी भाग, ये उत्तरी भाग। तो देखिए यहाँ पर हम देखते हैं प्रश्न क्या दिए गए हैं। इस कक्षा में खिड़कियाँ किस दिशा में हैं? खिड़कियाँ तो पश्चिम दिशा में हैं, तो यहाँ पर हम लिख देंगे पश्चिम। फिर दूसरा प्रश्न क्या है? दूसरा प्रश्न है, दरवाजा किस दिशा में है? यहाँ पर देखिए दरवाजा पूर्व दिशा में है, तो यहाँ लिख देंगे पूर्व। फिर आगे है श्यामपट किस दिशा में है? श्यामपट उत्तर दिशा में है, तो यहाँ लिख देंगे उत्तर। फिर है सूचना पटल पढ़ने के लिए किस दिशा में जाना होगा? यदि हमें सूचना पढ़ना है तो पूर्व दिशा में जाना होगा, तो यहाँ लिख देंगे पूर्व। कक्षा में अलमारी किस दिशा में है? अलमारी ये देखिए पश्चिम दिशा में है ना, तो यहाँ लिख देंगे पश्चिम। फिर आगे है प्रश्न 11 से 18 तक। दिए गए बॉक्स में अपने गाँव का नजरी नक्शा बनाइए जिसमें स्कूल, आपका घर, आंगनवाड़ी, जल स्रोत, खेलने की जगह, पेड़, रास्ता और दुकान भी दर्शाइए। जैसे कि हमने अभी सिंगोड़ी गाँव का नक्शा देखा ना बच्चों, इसी तरह से आपको अपने गाँव का नक्शा बनाना है, लेकिन इसमें किस किस चीज को शामिल करना है तो देखिए यहाँ कहाँ है, स्कूल को शामिल करना है, आपका घर, आंगनवाड़ी, जल स्रोत, खेलने की जगह, पेड़, रास्ता और दुकान भी दर्शाना है। बाकी सभी लोगों के घरों को दर्शाने की आवश्यकता नहीं है। आगे है, बने नक्शा को देखकर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। आप देखिए यहाँ पर राष्ट्रपति भवन है, फिर ये देखिए विजय चौक है, रफी मार्ग है, फिर है राजपथ, फिर जनपथ, फिर राजपथ, फिर मानसिंह रोड, कस्तूरबा गांधी मार्ग, तिलक मार्ग, doctor Zakir Hussain road, national stadium. तो यहाँ पर देखिए नेशनल स्टेडियम से राष्ट्रपति भवन जाने के लिए रास्ते में कौन सा चौक पड़ेगा? ये देखिए नेशनल स्टेडियम से हमें कहाँ जाना है? राष्ट्रपति भवन जाना है। तो रास्ते में कौन सा चौक पड़ेगा? तो इसका उत्तर होगा विजय चौक। देखिए हमको क्या पड़ रहा है, विजय चौक पड़ रहा है ना, ये देखिए। फिर आगे अगला प्रश्न क्या है, राष्ट्रपति भवन से जनपद जाने के लिए किस पथ से जाना पड़ेगा? राष्ट्रपति भवन से अब हमें जाना है कहाँ? जनपद। तो ये जनपद है, तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, किस पथ से जाना पड़ेगा? तो ये कौन सा पथ है? राजपथ है, तो राजपथ से जाना पड़ेगा। इस तरह से बच्चों आज की यह क्लास हमारी यहीं समाप्त होती है। धन्यवाद।